नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के Website में आप जाकर जैसे व्हाट्स न्यू पर देखेंगे तो आपको एक नया नोटिस जारी किया गया है JSSC के द्वारा, जहां पे व्यू ऑल पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहां पे आपको जो नोटिस है वो दिखेगा। Important notice regarding rejection list of incomplete application under Jharkhand excise constable का जो वैकेंसी था, और इसको ओपन करेंगे आप यहाँ पर तो देखिए पेज जो खुलेगा दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 आवश्यक सूचना और डेट जो आप है आप देख सकते हैं यहाँ पर 20/7/2022 को ये नोटिस जारी किया गया है। जिसमें हुआ क्या है दोस्तों देख सकते हैं, आवेदकों को यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि यथास्थिति फोटो एवं सिग्नेचर अपलोड किए बिना आवेदन की प्रक्रिया पूरी नहीं होती है तथा इसके अभाव में संबंधित आवेदकों की अभ्यर्थिता आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी, जिसके लिए संबंधित आवेदक संख्या स्वयं उत्तरदायी होंगे। तो इसमें हुआ क्या है दोस्तों कि देखिए उक्त सूचना की सुविधा के बावजूद भी देख सकते हैं यहाँ पर पच्चीस हज़ार तीन सौ अड़तीस आवेदकों द्वारा आवेदन प्रक्रिया के प्रारंभिक चरण को पूरा नहीं किया गया तथा परीक्षा शुल्क के भुगतान भी नहीं किया गया। सत्रह आवेदकों द्वारा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कोटि अभ्यर्थियों द्वारा अपने आरक्षण कोटि अनारक्षित जो OBC, BC one, BC two एवं आर्थिक रूप से कमजोर नागरिक वर्ग के कोटि से संशोधित किए गए, परंतु उक्त अभ्यर्थियों ने संशोधित कोटि के लिए अनुमान्य परीक्षा शुल्क का भुगतान राशि भुगतान नहीं किया गया। और ऐसे में स्थिति में क्या किया गया है दोस्तों देख सकते हैं नंबर थ्री पॉइंट, उक्त सभी आवेदकों के आवेदन रद्द किया जाता है जिनकी सूची एप्लीकेशन नंबर जो है वो निम्नवत है। यानी कुल मिलाकर दोस्तों अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो है पच्चीस हज़ार तीन सौ अड़तीस एप्लीकेशंस को रद्द कर दिया गया है JSSC के द्वारा और इसका रिजेक्शन लिस्ट जो है दोस्तों वो दे दिया गया है। तो जिन लोगों का दोस्तों रिजेक्ट हो गया है वो चेक कर सकते हैं। फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं करने वाले अभ्यर्थियों के अंतिम अवसर प्रदान करते हुए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, अंतिम अवसर भी प्रदान कर दिया गया है, जो कि देख सकते हैं इक्कीस सात दो हज़ार बाईस से लेकर सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस तक ऑनलाइन प्रविष्ट करने की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। तो आप सभी के पास समय जो है दोस्तों समय दिया गया है, यानी 21 तारीख से लेकर 27 तारीख के बीच जिन लोगों का एप्लीकेशन में कुछ त्रुटि रह गया है उसको आप संशोधन कर सकते हैं और फोटो सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। एग्जाम फी जिन लोग नहीं पे कर पाए हैं वो लोग एग्जाम फी पे कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों JSSC के द्वारा एक आवश्यक सूचना। तो और इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आप सभी के लिए इस प्रकार का वीडियो लेकर आते रहता हूँ। Thank you.